इस ट्विडम बात करने जा रहे हैं उन बच्चों के बारे में जो CBSC के प्राइवेट फॉर्म भरने की सोच रहे हैं और उनको कन्फ्यूजन है कि LOC क्या होता है क्या LOC उनके लिए है या नहीं देकि जो LOC होता है इसका मतलब होता है list of candidates तो यह जो LOC है यह school वाले submit करते हैं CBSC board को कि हमारे यह यह candidates है जो exam देने जा रहे हैं बोर्ड का तो उनकी एक list जाती है पूरे candidates के नाम जाते हैं तो यह उनके लिए होगा जिनको regular करना है अब आपको regular तो करना नहीं है आपको इंप्रूम्मेंट या फिर जो supplementary का exam है या फिर आपको essential repeat का exam देना है वापको private देना है तो private वाले बच्चों को इसमें कोई लेना देना नहीं होता है आपको LOC नहीं देनी है तो यानि कि आपको school से कोई लेना देना नहीं होता है तो आपको सीधा CBSC के private form online website से भरने होते हैं तो form अभी आपके नहीं आए जो LOC आई ये regular वाले बच्चों के लिए है इसा कोई बात नहीं है कि आप private देंगे तो कोई उसमें आपको value कम हो जाएगी ऐसा कुछ नहीं होता ठीक है तो वह जो form आएंगे वह आप खुती भर सकते हैं online website पर जाके आप हमसे भरवा सकते हैं हमसे भरवाने के लिए आपको telegram ग्रूप का जो link है उसको जो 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 जाएगा महां से आप जोइन करके अपना फिल करा सकते जिसके अंदर आपके सारे डॉकिमेंट्स जो भी आपको चाहिए होंगे वह आपको भेजने होंगे और फिर आपका फिल अप हो जाएगा तो सब्सक्राइब करने लिंक आपको description में दे रखा है महां से आप पेमेंट झाल